नमस्कार दोस्तों, India Strikes चैनल पर आपका स्वागत है। आज बात करने वाले हैं तृतीय विश्व युद्ध की। जी हाँ, तृतीय विश्व युद्ध ने दस्तक दे दी है। अभी तक जो जंगें बंदूकों, टैंकों और गोला बारूद से लड़ी जाती थी, वो अब Digital प्लेटफॉर्म पर भी आ गई है। पिछले कुछ समय तक सिर्फ यूएस की हैकर ग्रुप्स ने अलग-अलग देशों की सत्ताओं में परिवर्तन करने के लिए और कई अन्य हेतु से हैकिंग किया था और हैक करके वेबसाइट्स को हैक करके अपनी मांगे रखी थी और लोगों को परेशान किया था। इसमें हो सकता है कि आपका बिजनेस भी शामिल हो, क्योंकि कुछ समय पहले तक पाकिस्तान के भी कुछ हैकर्स थे जिन्होंने इंडियन बिजनेसेस की वेबसाइट हैक करके उनके पास या तो रैंसम मांगा था या तो पैसा मांगा था या फिर उनको कुछ समय तक डाउन कर दिया था। लेकिन अब इन सब में भारतीय hacker group Indian cyber force भी शामिल हो गया है। उसने कल पैलेस्टाइन वेबमेल गवर्नमेंट सर्विसेज की वेबसाइट हैक कर ली थी और उसको डाउन कर दिया था। इसके बाद जैसे ही Hamas के आतंकी हमले का जवाब देते हुए Israel ने operation iron sword शुरू किया, उसके कुछ ही समय बाद ये समाचार आए हैं कि pro Russian Iranian hacker group ने Israel की गवर्नमेंट वेबसाइट को भी हैक कर लिया है और उन्होंने इजरायली गवर्नमेंट को इन हत्याओं का आरोपी ठहराया है। जबकि हकीकत हम सबको पता है कि Hamas ने किसी भी प्रोवोकेशन के बिना ये अटैक किया था, जिसमें उन्होंने कई सारे लोगों को मौत के घाट उतार दिया बंदूकों से और मिसाइल से, और कई सारे लोगों को बंधक भी बना लिया है, जिसमें बच्चे भी शामिल हैं, जिसमें महिलाएं भी शामिल हैं, जिसमें बूढ़े भी शामिल हैं। अब देखना ये होगा कि ये जो तृतीय विश्व युद्ध की दस्तक हो गई है, जो सिर्फ गोला बारूद से नहीं बल्कि digital Warfare में भी कन्वर्ट हो रही है धीरे धीरे, वो कितनी हद तक जाएगी। क्योंकि याद रहे दोस्तों, Israel भूलता नहीं है, mossad भूलता नहीं है। अगर आपका बिजनेस है और उसकी वेबसाइट चला रहे हैं तो कृपया उसको सुरक्षित रखने के सभी कदम उठाएं, क्योंकि ये चीज़ बढ़ने वाली है और इसका खतरा सिर्फ गवर्नमेंट्स को नहीं बल्कि हम सबको है। क्योंकि जिस तरह के आतंकी हमले हम लोगों ने दो तीन दिन में देखे हैं, उस पर से ये साफ पता चल जाता है कि ये पूरा आईएसआईएस की तरह एक नेटवर्क चला रहे हैं और उसमें मानवता की कोई जगह नहीं है। तो दोस्तों, अपने परिवार को सुरक्षित रखें, अपने आप को सुरक्षित रखें और अपने बिजनेस को और उसकी वेबसाइट को सुरक्षित रखने के लिए जो कोई भी कदम उठाने पड़े वो उठाएं। और अगली बार वोट देने जाने से पहले, जो कि अगले साल होने वाला है, ये तय कर लें कि कौन सी सरकार ऐसी है जो लोगों को पुख्ता सुरक्षा प्रदान कर पाई है। ये निर्णय आपके हाथ में है और आंकड़े इंटरनेट पर मौजूद हैं। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं। Jay Hind.